संजय लीला भनसाली की फिल्म पदमावत रिलीज होने में अब कुछ ही दिन बचे हैं फिल्म को सेंसर बोर्ड ने पांच बदलावों के साथ रिलीज करने की अनुमती दी है इन में जो सबसे बड़ा बदलाव है वो घूमर दांस में किया गया है दरसल फिल्म में अब इस गाने में दिपिका पहले की तरह डांस करती नसल नहीं आएंगी मतलब गाने में अब उनकी कमर और पेट नहीं देखेगा राजपूत करनी सेना और दूसरे संगठनों का मानना है कि इस गाने को या तो बैन किया जाए या फिर दिपिका पादू को उनकी कमर को छिपाया जाए क्यूंकि रानी पदमवती के अंग को दिखाना उनके अपमान जैसा है माना जा रहा है कि विरोध के बाद सेंसर बोर्ड की एक्जामिनिंग कमिटी ने डाइरेक्टर भनसाली को कहा है कि घूमर गाने में दिपिका की कमर नहीं दिखनी चाहिए ऐसी खबरे हैं कि modern technique VFX की मदद से गाने में दिपका की कमर को छिपा दिया गया है चलिए अब जानते हैं कि फिल्म में और कौन से 5 प्रमुफ बदलाव हुए हैं फिल्म का नाम पद्मावती नहीं, पद्मावत होगा कैरेक्टर के गर्मा के मताबिक घूमर डान्स में सुधार होंगे डिस्कलेमर देना होगा कि ये फिल्म सती प्रथा को महिमा मंणित नहीं करती फिल्म कालपनिक होने का डिस्कलेमर भी देना होगा एतिहासिक्स धलूं के गलत भामक संदर्भों में बदलाव किया जाएगा अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपची नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई